सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार मैं डॉक्टर रश्मी सिंग एसिस्टेंट प्रोफिसर डिपार्टमेंट अप एजुकेशन एसेस खन्ना गर्थ्ट्रिग्री कॉलेज युनिवर्सिटी ओफ अलाबाद हम लोग बात कर रहे हैं मेथट्स ऑफ एजुकेशनल साइकॉलज जिसमें से की एक्स्पेरिमेंटल मेथद पर बात कर चुके थे के स्टडी मेथड रह गया था तो इससे पहले की हम शुरू करें जॉइन माई टेलिग्राम ग्रूप explore education and subscribe my channel too if you like my video to get my future videos first of all concept of case study case study method क्या है क्या इसके बारे में बातचीत की जाती है क्या इसकी विशेष्टा है पहले यहां से शुरू करते हैं फिर देखेंगे कि यह psychology में कैसे आया कैसे यह psychology का method बन गया इसका उदभव कहां से हुआ है क्या यह psychology का ही ओरिजिनली method था या हमने इसको कहीं और से लिया है तो sorry a case study is a particular method of qualitative research तो सबसे पहली बात क्या पता चली case study के बारे में कि यह qualitative यानि गुणात्मक अनुसंधान की विशिष्ट का एक विशिष्ट तरीका है यानि कि इसका quantitative research से कोई लेना देना नहीं है और जबकि ए experimental method की हम लोग जो बात करे थे वो quantitative था क्योंकि वहां पे हम variables की बात करे थे गड़ना की बात करे थे यहां पर वो सारी बाते नहीं की जाएंगी फिर rather than using large sample यहां एक तरीके से आप यह भी समझ सकते हैं कि experimental से ही तुलना चल रही है यानि कि quantitative से तुलना चल रही है rather than using large samples क्यों कि quantitative में generally हम क्या करते हैं population के एक बड़े हिस्से को चुनते है और जो उसका representative होता है उसको sample बना लेते हैं comparatively sample हमारा quantitative researches में large होता है and following a right protocol और हम वहां systematically चलते हैं systematically यहां भी चलते हैं लेकिन यहां पे हम fixed नहीं रहते हैं जैसे कि वहां fixed रहते हैं to examine a limited number of variables case study methods involve an in-depth longitudinal examination of a single instance or event or case यहां पे large sample नहीं होगा हम लोग एक fixed protocol को follow नहीं करेंगे हम variable study नहीं करेंगे बलकि क्या करेंगे in-depth longitudinal examination longitudinal का मतला पता है समय के साथ करेंगे मतलब हो सकता है लंबे समयान थराल तक हमको उसी का अधियन करना पड़े और फिस single instance हो सकता है कि हम किसे single instance का या single घटना का या single case का अधियन कर रहे हूँ जबकि quantitative या experimental methods में यह नहीं होता है वहाँ पे हमारे पास example होता है कुछ variables होते हैं जिनके दर्मियान हमको cause and effect relationship देखना होता है तो case studies are in-depth investigations तो खास बात हमको क्या पता चली कि घट जाच तो है पर किस तरीके की जाच है in-depth यानि कि हमको गहराई में जाकर सब कुछ उस case के बारे में पता करना है जो क्या हो सकता है case हमारा एक ब्यक्ति हो सकता है कोई समूम हो सकता है even कोई घटना हो सकती है कोई community हो सकती हमारा case और उस case का हमको in-depth investigation करना है okay then typically data are gathered from a variety of sources and by using several different methods यानि कि generally इसमें data हम कैसे gather करते हैं आंक्णों का संग्रहन कैसे करते हैं संग्रह की variety of sources बहुत सारे हमको sources से लेना पड़ बहुत खासी आ रही है and by using several different methods और बहुत तरीके के हमको methods भी use करने पड़ते है जो लोग थोड़ा बहुत भी qualitative research के बारे में जानते हैं तो triangulation का उन्होंने शब्द सुनाओगा triangulation का concept triangulation यही कहता है कि चुकि qualitative research में यह बात होती है कि आप मतलब आपका data valid है की नहीं है इसलिए क्या करना पड़ता है मतलब वही हम निकाल के ला रहे हैं data के रूप में जो कि हमको निकालना चाहिए था इसलिए हम data कई sources से gather कर लेते हैं तो वो हमारा validate हो जाता है कि अगर हमको interview से भी वही बात पता चल रही है questionnaire से भी बात पता चल रही है हमको observation से भी वही बात पता चल रही है तो इसका मतलब कि हमारे data में validity है कि वहीं चीज़ निकल कर आ रहे है वही हमने लिखा है वही हमने negotiate किया है जो कि actually है इसी लिए qualitative researches में generally हम variety of sources or different methods से data को gather करते हैं ताकि ये वाला दोश इसमें से खतम हो जाए कि हमने सही नहीं collect किया ये दोश then history के अगर बात करें क्या इतिहास रहा है case study का तो as a distinct approach to research अगर हम इसको माने कि ये अनुसंधान की एक विशिष्ट उपागम है तो कहां से आता है ये निकल के use of the case study originated only in the early 20th century के बार हमको बीसमी शताबदी के पूरवार्ध में इसका नाम जिक्र स्मनाई पड़ता है the Oxford English Dictionary traces the phrase case study back as far as 1934 after the establishment of the concept of a case history in medicine मतलब Oxford English Dictionary में अगर हम इसको ढूरना चूर करते हैं तो हमको ये 1934 के आसपास मिलता है कब जबकि medicine में medicine के क्षेतर में clinical जो sciences है उसके क्षेतर में ये concept कहीं use किया जा रहा है तो क्या मतलब निकल के आया the case study research method originated in clinical medicine the patient's personal history मतलब कि ये clinical sciences का originally ये method है क्यों क्योंकि हमको patient की history पता करना है हमको patient हमारा case है और हमको उसके बारे में सब कुछ पता करना है तब हम जान पाएंगे तब हम diagnose कर पाएंगे तब हम remedy provide कर पाएंगे उसके लिए तो originally ये method कहा originate हुआ है clinical science में और वहां से psychology में borrow कर लिया गया है तो the use of case studies for the creation of new theory in social sciences has been further developed by the sociologists Barney Glazer and Anselm Strauss who presented their research method grounded theory in 1967 generally qualitative researchers को जानने वाले जरूर ये grounded theory की किताब पढ़ते हैं या उसका concept पढ़ते हैं आर्टिकल पढ़ते हैं और Glazer and Strauss के नाम से famous हैं ये लोग इन्होंने हम कह सकते हैं कि social sciences में जो कि clinical science में ये चीज़ आ रही थी case study उसको social science में लाने का श्रेय Glazer और Strauss हो जाता है तो फिर psychology में किसने कहिए इस पे काम psychology में case studies are widely used in psychology psychology में बहुत case studies की जाती रही है and amongst the best known उन्वल्दी वन्स केरिए आउट बै सिग्बन फ्राइड फ्राइड साब का नाम हम सब लोग चानते हैं तो psychology में फ्राइड वो मनोवे ज्यानिक हुए हैं जिन्होंने सबसे जादा case study पे काम किया है he used case study method to assist his subjects in solving personality problem subject का मतलब वो विशई जिन पर वो research कर रहा था जिन पर वो study कर रहा था या कर रहे थे तो फ्राइड साहब जो personality problem यानि कि कुछ ऐसे उनके patient थे कुछ ऐसे जिनको कोई personality disorder था तो उसको assist कर रहे थे इस method के थूँ किस method के थूँ case study के थूँ फिर even today case histories are one of the main methods of investigation sorry one of the main methods of investigation in abnormal psychology and psychiatry तो आज भी जो abnormal psychology जो कि psychology की एक branch है उसमें case histories बहुत यूज की जाती है और psychology में in psychology case studies are often confined to the study of a particular individual को particular individual है उसको हमको study करना है कि उसका हमको पूरा case history जानना है तो उसके लिए case study यूज की जाती है the information is mainly biographical मतलब हम उसकी पूरी biography उसकी study करेंगे and relates to events in the individual's past as well as to significant events which are currently occurring in his or her everyday life यानि कि उसकी biography हमको पता कर नहीं है उसका पूरा भूत काल मतलब क्या हुआ कैसे पढ़ाई माता पिता उनकी शिक्षा कोई इस तरीकी की कोई बीमारी या कोई ऐसा event जो बहुत महत्कून रहा हूँ सब कुछ everything in totality हमको case study में उस particular individual, group, event, instance के लिए हमको study करना होता है then steps अगर हम case study करने जा रहे हैं तो कौन से वो चरण हैं जिनको हमको follow करना होगा तो सबसे पहले हम क्या करेंगे determining the present status of the case और cases अगर हमारा एक case है या हम कुछ cases की study करने जा रहे हैं तो हम उसकी present status को determine करेंगे, सुनिश्जित करेंगे यानि कि हम एक observation लेंगे कि क्या चीज है, बस तुस्तिती है क्या then identifying the most probable hypothesis of the case or cases फिर क्या करेंगे हम ढूनेंगे, पता लगाएंगे ये चीज जाचेंगे कि क्या, मतलब हम कोई particular चीज की study कर रहे हैं, मतलब कुछ उसमें deviation होगा, कुछ अच्छे के sense में या बुरे के sense में कोई deviation होगा तभी तो study करने जा रहे हैं, जर्रल व्यक्ति की तो कोई study करने का कोई अर्थ नहीं है तो वो जो जो वो deviation है या अच्छे की तरफ है, positive में है या negative में है, तो हम एक most probable hypothesis identify करेंगे, कि इसकी बजह क्या हो सकती है, फिर verification of hypothesis, जब हम पूरा data हमारा collect हो जाएगा, तो हमारी hypothesis verify हो जाएगी, कि हमने सही hypothesis बनाई थी या नहीं बनाई थी, then diagnosis and remedial measures, हम कर क्यों नहें case study, अगर Sigmund Freud साहब ने की क्यों थी, क्यों क्यों कि कुछ लोगों को जो भी उनके patient थे, psychopathology पे उनका काम है वो जो personality disorder से वो ग्रसित थे, तो उसकी study करके वो दूर ही तो करना चाहरे है ना, उनका problem, तो हम भी या case study करके वो जो particular problem है या particular जो deviation है, उसको क्या करेंगे diagnose करेंगे और फिर हम remedy provide करेंगे, हमारा purpose यही है ना then follow up of the case or cases, उसके बाद हम क्या करेंगे follow up करेंगे, कि हमने जो remedy provide की, वो वाकई fruitful है या उसका कोई अर्थ नहीं है, और अगर fruitful नहीं है, इसका मतलब हमारी hypothesis और हमारी research मतलब hypothesis हमारी गलत होगी और हम फिर से करेंगे, ओके तो यह जो एक, दो, तीन, चार, पांच, पांच steps हैं जिनको की case study method में मोटा-मोटा एक in general हमको यह steps follow करने होते हैं then where to find data अगर हम case study method इस्तमाल करने जा रहे हैं, use करने जा रहे हैं अपनी research में, तो हमको data कहां से मिलेगा, sorry data कहां से मिलेगा हमको, archival records हो सकता है, पुरा लेख मतलब कुछ भी हमको, अगर हमारा individual है, हमारा case है, तो उस पे कोई record उसका birth से लेकर अभी तक medical record, उसका report मतलब evaluation record अगर वो हम पढ़ाई लिखाई से समबंदित कोई उसकी चीज का अधियन करने जा रहे हैं उतना कुछ हमको उस व्यक्ति के बारे में मिल सकता है, वो सब कुछ then direct observation, हम observe करके हमको पता चल जाएगा कि उसका क्या आदती क्या है अगर हम study से related कोई चीज research कर रहे हैं, तो study habits क्या है, everything, documents जितने कुछ उससे related documents उसकी family history, everything interviews, हम उसका interview करके निकाल सकते हैं, बहुत सारी बात नहीं जो हमको इन सब चीजों से नहीं पता चल रही हैं, इन सब record से नहीं मिल रही हैं and then अगर हमारा direct observation से काम नहीं चल रहा है, तो हम participant observation भी कर सकते हैं, तो इस तरह की कि बहुत सारे और methods हम इस्तिमाल करके data collection के, हम data establish कर सकते हैं and collect कर सकते हैं case study के दिये हमने case study कर ली, case study एक बहुत बढ़िया तकनीक मानी जाती है, बहुत बढ़िया इसका तो बहुत main, you can say की major, यह study method है तो क्या इसकी strength है, positivity इसमें क्या है, advantages क्या है सबसे बड़ी बात, सबसे अच्छी बात इसमें यह है कि हमको यहां क्या मिल जाता है provides detailed information हमको, चुकि हम इतना कोच एकठा करते हैं उस case के बारे में कि हमको rich qualitative information पता चल जाती है, फिर और क्या है, permitting investigations of otherwise impractical or unethical situations, यानि कि हम उस स्थिती में भी अध्यन कर सकते हैं अगर वो impractical है, प्राय होगी group से हम उसको नहीं कर सकते हैं, नॉर्मली या unethical कोई ऐसी situation हम जिससे हम उसको नहीं कर सकते हैं हम एक case के रूप में बनाके एकदम unique नहीं सुसके study कर सकते हैं तो इन सब के investigation के लिए permission हमको case study में मिल सकते हैं इन ज़नली मुश्किल है then, allows researchers to investigate a topic in far more detail hence used in exploratory research okay तो ये, चुकि हमको बहुत बढ़िया data यहां मिल जाता है detail में मिल जाता है इसलिए exploratory research में ये useful होता है then, method is important for psychologists who adopt a holistic point of view वो psychologists जो एक holistic point of view से काम करना चाहते हैं उनके लिए ये बहुत बढ़िया method है जैसे कि humanistic psychologists जो manav waadi manovigyani है उनके लिए ये एक बहुत बढ़िया method है then, it allows researchers to develop hypothesis that can be explored in experimental research मतलब ये जो researches हैं वो develop करती हैं hypothesis जिनको कि हम experimental research में verify करते हैं कि सही है कि नहीं जबकि हम experimental research में hypothesis क्या करते हैं verify करते हैं, test करते हैं यहां आप कह सकते हैं कि to develop hypothesis to generate hypothesis यानि कि case study से हमको hypothesis generation में मदद मिल दी है then, it provides an opportunity for innovation हमको नवाचार के लिए भी अवसर मिलता है यहां पे then, it allows researchers to challenge theoretical assumption अगर कोई theoretical assumption है उसको challenge करने का भी मौका ये अनुसंधान करताओं को देता है क्या कौन case study method then, limitations लिमिटेशन भी होंगी अगर positive points होंगे तो चूकि इसमें scientific rigor lacking है इसलिए generalization वाला part यहां पर missing है क्यों? क्योंकि हम जो हमारा case है बिल्कुल भी जरूरी नहीं है कि वो population का representative हो जब तक वो population का representative होगा हम उसके research को, उसके result को generalize कर ही नहीं सकते generalization का मूल यही है कि जो हमारा sample हो, वो population का प्रदिने दित्व करना होना चाहिए तब ही तो हम उसका answer population पर generalize करेंगे न वरना वो typical उसी case के लिए सही होगा सिर्फ then, researchers' own subjective feelings may influence to case study हम research करने वाले हमी सब कुछ आपके बारे में अध्यन कर रहे है सब कुछ नक से शिक तक आपके बारे में तो हो सकता है मेरा bias आजाए आपकी reporting में तो यह subjective feeling बहुत hamper कर सकती है उसकी objectivity then, difficult to replicate sorry चुकि controlled condition नहीं है, हमने experimental research में पढ़ दिया है इसलिए replication भी possible नहीं है जब तक हम condition को control नहीं करेंगे तब तक हम उसको replicate नहीं कर पाएंगे इसलिए चुकि यह natural phenomena है इसलिए replication भी बहुत मुश्किल है you can say impossible है then, बहुत time consuming है और expensive भी है क्योंकि हमको every detail निकालनी है तो बहुत time भी लगता है और में खरचीली भी पड़ती है then, it cannot demonstrate cause and effect क्यों? क्योंकि हमने conditions को control नहीं किया हमको variables पे हम बात नहीं कर रहे है हम condition को control नहीं कर रहे है हम randomization नहीं कर रहे है हम experimental method का कोई step follow नहीं कर रहे है तो हम cause and effect भी हम नहीं बता सकते कि कौन सी चीज़ गटना है एक बहुत important और बहुत मजबूर बहुत शक्तिशाली, you can say powerful method है अगर हम वाकई in-depth information in-depth किसी के बारे में जानकारी हासिल करना चाहते है किसी घटना के बाते में किसी व्यक्ति के बारे में किसी समूं के बारे में तो okay so thank you all and don't forget to like and subscribe my channel you can also join my telegram group where you can attain quizzes get learning materials and most important that you can ask your query there because that platform is where you can also share your views you can share feedback in YouTube only I am speaking but here there you can also speak okay so done from my side and I have completed methods of educational psychology today experimental method as well as case study method and in my previous video I have covered introspection and observation so go through that video for that topic okay done